जीवन की ढलने लगी सांझ, उम्र घट गई, डगर कट गई, जीवन की ढलने लगी सांझ। बदले हैं अर्थ, शब्द हुए व्यर्थ, शांति बिना खुशियां हैं बांझ, जीवन की ढलने लगी सांझ। सपनों में मीत, बिखरा संगीत, ठिठक रहे पाँव, झिझक रही झांझ, जीवन की ढलने लगी सांझ। दिव्य अलौकिक भारत की शान Atal Bihari Vajpayee अब इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं। व्यक्तित्व के धनी Atal Bihari Vajpayee भारत के वो रत्न थे जिन्होंने राजनीति से भारत को शून्य से शिखर तक पहुंचाया, या यूं कहें भारत के वो ख्वाब हकीकत में बनाए जिन्हें भारत बस देखता भर था, जीने की कवायद कभी नहीं कर पाता था। Atal Bihari Vajpayee दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं, मगर अपने नाम में खुद की पहचान रखने वाले वाजपेयी का राजनीतिक करियर इतना अटल था कि आज भारत का हर व्यक्ति उनका मुरीद है। बात राजनीति की करें तो Atal Bihari Vajpayee के दौर में भारत ने उन उपलब्धियों को छुआ जो दुनिया के गिने चुने देश ही कर पाए हैं। राजनीति से लेकर लेखनी तक Atal Bihari Vajpayee की छाप भारत के इतिहास से लेकर वर्तमान में अटल है। प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए Atal Bihari Vajpayee ने भारत को दुनिया के सामने रखते हुए ये बता दिया था कि भारत अपने गौरव और सम्मान की रक्षा करना जानता है, जिसका उदाहरण पोखरण में परमाणु परीक्षण और कारगिल वॉर में भारत की जीत थी। अपनी भाषा, शैली, लेखनी से Atal Bihari Vajpayee ने देश की बात की, क्रांतिकारियों की बात की और नपी तुली बेबाक टिप्पणियां भी की। उन्होंने पूरे भारत को हमेशा एक दृष्टि से देखा, इसलिए शायद कहा था कि मैं एक ऐसे भारत की कल्पना करता हूं जो भूख, भय, निरक्षरता और अभाव से मुक्त हो। अपनी कविताओं में क्रांति का बीज रखने वाले वाजपेयी क्रांतिकारियों का भी उतना ही सम्मान करते थे जितना कि भारत का। इसलिए उन्होंने कहा था, क्रांतिकारियों के साथ हमने कभी न्याय नहीं किया। देशवासी महान क्रांतिकारियों को भूल रहे हैं। आज़ादी के बाद अहिंसा के अतिरेक के कारण ये सब हुआ है। भारत को अपना सब कुछ देने वाले Atal Bihari Vajpayee ने ये भी कहा था कि मेरी कविता जंग का ऐलान है, पराजय की प्रस्तावना नहीं। वो हारे हुए सिपाही का नैराश्य निनाद नहीं, जूझते योद्धा का जय संकल्प है। वो निराशा का स्वर नहीं, आत्मविश्वास का जय घोष है।
ऐसे थे Atal Bihari Vajpayee जो अपने नाम को पूरी तरह वाजिब ठहराते थे, पूरी तरह जायज़ ठहराते थे, जिनकी छाप भारत के इतिहास में अमिट है, चाहे बात उनकी राजनीति की हो चाहे काव्य की। Atal Bihari Vajpayee को भावभीनी श्रद्धांजलि।
देखिए ग्रामीण न्यूज़ यूट्यूब पर भी, बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।